दुलाहा को जो काजल लगाए जाता है तो दुलाहा के काजल में असंजक बल कम रहता है तो विचरा बरात के समय तयार होके जाता है वहां तक पसर रखेंगे बह जाता है तो दुलाहा लगता है जिसे फांसी देने वाला जलाद है काजल लगाई हुए चिपक गिया है क्यूंग चिपक है क्योंकि काजल में क्या असंजक बल रहेगा असंजक पर 맛 已经 जाने रहेगी और यही वह लगाएंगे तो आधा गंडा बाद पोटा आ लगाता है तो चाहिसे फाइसान आप का का निवा चल लगता है लेकिन जो का सबस्क्राइब ड्रहता सब्सक्राइब जो तो उसके चमपनी का लगा जाता है लकिन वहας Safety लगता है कियोंकि खुल theo क्या चाहित बिंड़ता है सुवेरे ले कई से पोद दो यहां पर पूरा बढ़िया से आख बटोर के तो यह जम चोड़ा पटी से पोद दो एक बढ़िया से तर टी का पोद दो कि बभू आको नजर ना लगे अनौरातन में तो पूरा पेट वट सब पोद पाद दो तो यह सब जो देशी काजल बना र अच्छा वह रहता है अगर महा वाला रहेगा तो जादे देर तर चीपका रहेगा अस्तावा रहेगा तो ठोड़े पर इसे लिवड़ा जाएगा जैगा आप लोगी लड़किया को ध्यान से मत देखा किजिए आप लोगो बार समझाते हैं फीजिक्स का टापिक समझे इस का सीवेसी पोड की होगी क्योंकि वह इसा इसा करांती कारी काम करता है सब बाकी Hindi-Midia Malai सब नहीं करता है सब तो यह क्यों चिपका हुगा है मोबील इसी दिया चिपक गया इसके ठोड़ पर क्योंकि जो मोबील लगाई है यह यह ठोड़ रंगने के लिए लगाई हुई ह उसमें असंजग बल की भैलू ज्यादे है तो कभी भी एक चीज दूसरे चीज पर चिपकती है तो असंजग बल आपस में चिपकता है